हिंदुबादी लेता साथ भी प्राची ने आई एस अधिकारी इफ्तिकार उद्दिन के बिबादित वीडियो को लेकर बड़ा बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि तबलीगी और आतंकी सोच रखने वाले अधिकारी शड़ी अंतर के तहट धर्मांतरण जैसे मुद् पर मेडिया से मुखातिफ होते वे साथ भी प्राची ने कहा कि एक्षिकार उद्दीन जैसे पड़े लिखे लोग कालिवानी और तबली की सोच को अधिक बड़ावा देते हैं जबकि कम पड़े लिखे लोग बेड़ चाल की तरह होते हैं उन्होंने कहा कि ऐसे अधिकारी अधिक जब आधाला वहीं अखिरे शाधापर पर निशाना साधा साथ भी प्राची ने और कुछ क्या कहा देखे इस रिकोर्ट में इस विशे पर मैं कुछ कहना नहीं चाहती है तो तो इस विशे पर मैं कुछ कहना नहीं चाहती है कि महां पर अल्रेडी जाब चल रही है दूद का दूद पानी का पानी में ऐसे मामदों में संत्रों का अरूपी पाया जाना कापिक दुर्वाग्यपूर्ण है हाँ यह तो है क्योंकि संत्रों समाज को दिशा देने के लिए राश्ट का भला करने के लिए जंता का उपकार जंता को दिशा देने के लिए होते हैं यह तो निश्चत है लेकिन उदर अफ्लेजी जो अपनी पार्टी में अति जैसे हमक को नता रही को अपराधियों को शामिल करें अपनी पार्टी मेरा सवाल यह था कि यह अपनियस यादर है वो लगतार यह कह रहे हैं कि प्रदेश में अपका बोलवा है लेकिन वो खुद अपराधियों को अपनी पार्टी में नौता दे रहा है अकी किमत को नौता दिया है और अगी जो अकी के बिटी हैना ने कल बयान दिया है कि बीजेपी सर्पार के जिन अफसरों के हमारी बिल्ने में तूड़े हैं धोस्ती हैं बीजेपी गॉर्णन्ट क वहाद दुकारी हमारी एक इक इतना पर लाकर खड़ा पर इस तरह के ब्यान आते हैं तब देश में क्या कहने चुनोती देरे हैं कानून देखिए वैसे तो यह कोश्चन आपको पत्रका और बंदों से हाथ जोड़के निवेदर कि यह तो योगी चीसे पूछना चाहिए यह विश्या तो योगी जी तो योगी प्रजी निदी हैं अब इनकी पार्टी समझ लिए यह बार टीक है वैसे योगी जी इस तरह का कारिय मुझे ऐसा विश्वास है अब बाथी समय बताएगा मेरा सवाल यह था कि अखलेस के यादव यह कह रहे हैं कि प्रदेश में अपराज चरूंपा लेकिन वो खुद अपनी पार्टी में यानि कि समाजवादी पार्टी में अपराजियों को नौचा दिया है उना तीक हमत क हम टिगट गहेंगे हालना कि ब्यास कि निकाल दिया है तो अखिलेस जी का तो यह फंडर आ है अब राध्यों को संग्रक्षन देना अब जिसमें अपने वो पार्याल है जो कमिश्णर थे उतरान वो उसमें एक वो पार्ट सादर्श चलाते नजर आ रहा है एक वो मुसलिम इस तरह की सोच है इस तरह का जो विचार है कि मैं कहूं कि यह तबली की जो सोच है यह जितने ज्यादा पढ़े लिखे लोग है आतन की जो सोच है जितने ज्यादा इनमें पढ़े लिखे लोग होते हैं वो उसको ज्यादा बढ़ावा देते हैं जो अनपढ़ लोग होते हैं तो बोले बाले होते हैं उनको तो खाली भेड की तरह से बढ़ाया जाता है उस रास्ते पर चलाया जाता है तो इनकी सोची समझी साजी सारी बहुत बड़ा सडयंतर है। आपके सामने तो मेडिया के अभी आया है। मैं तो कब से चीक चीक करकी बोलाई। कितने मदर्सों में इस तरह की है, यूजनाओं के साथ। इस तरह के यह सडियंत्र धर्मांत्र का और भी बहुत सारे रेकट पकड़े जाएंगे अब चिंतन न तरी यह तो भी एक ही मिला है लेकिन गंभीर मामला यह है अभी तक के मुल्ला और मौलाना मौलवे सामें आते रहे हैं इस मामला में लेकिन आई यह सदिकारी का बोगी सी अधिकारी के खिलाफ इतनी कड़ी से कड़ी सजा बनी चाहिए क्योंकि एक समयधानिक पद पर बैठ करके लोगों को उस सडियंत्र में फसा रहे हैं उस सडियंत्र के तहत एक योजना बना करके समाज को गुम्रहा कर रहे हैं लेकि साथ भी जब इस तनीक में मामला उत्र प्रदेश में आते हैं अधिकारी व्यक्त पाए जाते हैं तो उसमें सपाके सांसद्ध हैं बग साव हैं वो यह आलोप लगाते हैं कि मुख्या मंत्री योई आजिक तैनात मुस्लिमों को निसाना बना रहे हैं गल्भ तरीके स जोट इसी कुर्सी के लिए ये देश की इज़त को दाव पर रख सकते हैं